नमस्कार दोस्तों आज एक बार फिर मैं आगे हो अपनी दुकान चलाने के लिए और एक ऐसे प्रोटीन का रिव्यू कुछ इस तरह करूंगा कि आपको बुरा और महंगा प्रोटीन भी बहुत अच्छा और सस्ता लगेगा क्योंकि यही तो मेरा काम है बेचने का ऐसी ही कुछ सप्लिमेंट रिव्यू वीडियो आपको मिलती है जब आप यूट्यूब देखते हो जो आपको चाहिए वह बेच दिया जाता है लेबल पढ़के बता दिया जाता है कि भाई इसमें 5.5 ग्राम BCAA है और 10 ग्राम EAA है मेरे भाई वह लेबल पर लिखा है कोई भी पढ़ लेगा तुम क्या नया बता रहे हो बताना है तो क्वालिटी ओफ वे बताओ पैप्टाइट्स और वे में डिफरेंस क्या है वह बताओ किस हैयारकी में कौन सा प्रोटीन ब्लेंड डला होता है वह बताओ पर स्कूप सर्विं बेवकूफ बना रहे हो है अर्विवर्स को कुछ कॉलिटी इंपुट दो ना कि वीडियो बनाने के लिए से वीडियो बना दो मेरा काम था आप लोगो समझाने का एंड आई होप आपको कुछ समझ आया होगा अब कर लेते हैं काम की बात सिंथिया 6 एक ऐसा प्रोटीन है ओलली में सबसे ज्यादा इमांड इंप प्रोटीन है और सिंथियो सक्राइज हो ने सच्छ में कोई इस जैन गाति ये शिंटकर मढई के लिए कुछ पेरामिटर से वह होता है उस को से बुझ अब ब्रॉटे 대해서 हो यह था है दॉसरा होता है प्रास पर स्कूप नरी को कॉण कौन से कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है एंच छौत फोता है बहुत इंपॉर्टन क्वालिटी ओफ वी क्या है उसकी पहले समझ लेते हैं प्रोटीन टु सर्विंग रेशियो कितने ग्राम स्कूप में आपको कितना प्रोटीन मिलता है देखो एक स्कूप आपको सिंधिक इसमें आपको मिलेगा 22 ग्राम प्रोटीन और 14 ग्राम काप जो कि किसी भी कैटिगरी में लाई नहीं करता ना कि 100% वे में और ना ही गेनिंग प्रोटीन में तो प्रोटीन टू सर्विंग रेशो में ये होते हैं फेल नेक्स्ट आजओ प्राइस पर स्कूप कितना पड़ता है देखो 2.27 kg के बॉक्स में आपको मिलती है 48 सर्विंग और प्राइस है इसका 5400 तो इसकी एक सर्विंग आपको पड़ती है 112 रुपे की तो मेरे हिसाब से ये ओवर प्राइस भी है थोड़ा नेक्स आजओ फ्लेवर देखो फ्लेवर इस गुड क्योंकि मैंने भी यूज किया है और लड़कों के भी काफी रिव्यूज मैंने सुने हैं तो अकॉर्डिंग टू दैट फ्लेवर बहुत अच्छी है जिसमें ये पास होता है लास्टली बात कर लेते हैं कि क्वालिटी ओफ वे क्या है जो की बहुत इंपॉर्टेंट है विदाउट डाउट क्वालिटी ओफ वे इसमें बहुत अच्छी दी गई है प्रोटीन ब्लेंड है इसमें 60% वे कंसंट्रेट मिल जाएगा और बाकी 40% जो है उसमें आता है आपका प्रोटीन आइसोलेट प्रोटीन हाइड्रोलाइज और केसीन प्रोटीन भी है इसमें तो ओवर ओल देखा जाए तो प्रोटीन क्वालिटी में भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है तो क्वालिटी के मामले में तो भाई ये पास होता है विदाउट डाउट अब रही बात क्या ये प्रोटक्ट ओवर हाइब है या नहीं तो yes, ये मेरे हिसाब से overhyped product है definitely, क्योंकि जिस price range में ये आता है, इसमें आपको और बेतर products मिल सकते हैं, जैसे कि muscle tech, nitro tech and on gold, तो फिर ये किसे लेना चाहिए, देखो ये वो लोग लेंगे जो पहली बात synthesis के fan है due to its result, secondly, जिनको price matter नहीं करता, and third, जिनको taste and quality दोनों में compromise नही चाहिए, तो अगर आप इन में से कोई हो, तो definitely ये product ले सकते हो, इसका alternate चाहिए तो मैं बता देता हूँ, blaze भी आता है, get my metal का, RC का प्रोएंटियम आता है, on gold standard आता है, and nitro tech आता है, तो ये सब gaining protein में आते हैं, आरे protein चेक कर लेना, compare कर लेना, and जो ठीक लगे अपने according वही लेना, तो ये थी मेरे वाई, मेरी opinion on synthesis, सारे protein के link आपको नीचे bio में मिल जाएंगे, so go and check out, ऐसी ही और वीडियो के लिए, follow कीजे, and subscribe कीजे मेरे channel को, and best prices and offers के लिए visit कीजे, fitbox.in, and again, this is me, Salman, signing off today, and take care, and I'll see you in next video.